देश और दुनिया से जुड़ी हर छोटी और बड़ी अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब करें HS NEWS और किसी नोटिफिकेशन को पाने के लिए बेल आइकन को दबाना नहीं भूलें।
नमस्कार दोस्तों, मैं आचार्य विनोद भारद्वाज आपका स्वागत करता हूं। आप देख रहे हैं सबसे तेजी से बढ़ता डिजिटल चैनल HS NEWS। इस पे मैं रोजाना लेके आता हूं कुछ गुड लक प्रोग्राम, जिससे आपके भविष्य के बारे में बेहतर जानकारी आपको प्राप्त हो सके। लेकिन इस कार्यक्रम को देखने के लिए ज़रूरी है इसे आप लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करें। हमें यूं ही अपना प्यार देते रहें। अब बात करेंगे Vijayadashmi की, जिसे स्वयं सिद्ध मुहूर्त के रूप में जाना जाता है। जो भी व्यक्ति अपने कार्यों को Vijayadashmi के दिन शुरू करते हैं, निश्चित रूप से उनके कार्यों में विजय प्राप्त होती है। इसीलिए Vijayadashmi के दिन किया गया कार्य निश्चित रूप से सफल होता है। निश्चित रूप से हर प्रकार से उस कार्यों में सफलताएं प्राप्त होती हैं। जानिए नवरात्रों से Vijayadashmi का क्या कनेक्शन है। माना जाता है कि जब श्री रामचंद्र जी लंकापति रावण का वध करने जा रहे थे तो उन्होंने नौ दिन तक माता परम अंबिका जगदम्बिका के नौ रूपों की विधिवत पूजा एक एक दिन की थी। इसके बाद दसवें दिन रावण खुद युद्ध में आया था और भगवान राम के बाणों से मारा गया। इसीलिए इस दिन को कहा जाता है Dussehra, अर्थात दसों शीश का हरण हो जाता है। अर्थात दस जो अन्याय हैं, जो महापाप हैं, उनका हरण हो जाता है Dussehra के दिन। इसीलिए कहा जाता है Dussehra. कहा जाता है भगवान श्री रामचंद्र जी नवदुर्गा को प्रसन्न करने के लिए 108 कमल दल के पुष्प मंगवाए थे, लेकिन एक पुष्प कम होने के कारण भगवान रामचंद्र जी अपनी एक आंख को कमल के पुष्प के रूप में माता को अर्पण कर दिए थे। इसी से भगवान श्री रामचंद्र जी का नाम राजीव लोचन के नाम से जाना जाता है। ये भी नवरात्र के दौरान ही हुआ था। अर्थात भगवान राजीव लोचन भगवान श्री रामचंद्र जी सरकार आपके जीवन में खुशियां दें, Dussehra बुराई पे अच्छाई के जीत का प्रतीक है। ऐसा हम कह सकते हैं कि कोई भी व्यक्ति जाति से बड़ा नहीं होता है, वह व्यक्ति अपने कर्म से बड़ा होता है। बुराई चाहे जिस जाति में हो, बुराई बुराई कही जाती है। अच्छाई चाहे जिस जाति में हो, अच्छाई अच्छाई कही जाती है। कुछ लोग प्रश्न करते हैं कि रावण जैसा श्रेष्ठ कुल में, अर्थात ब्राह्मण कुल में, विश्वश्रवा के कुल में उत्पन्न हुआ ब्राह्मण, उसे क्यों जलाया जाता है? तो मित्रों, रावण जैसा आताताई, अहंकारी तथा अन्याय करने वाले व्यक्ति के साथ, वो चाहे ब्राह्मण हो, चाहे क्षत्रिय हो, चाहे वैश्य हो, चाहे शूद्र हो, क्योंकि हमारे यहाँ कहा जाता है कि व्यक्ति कर्म से जाति को प्राप्त करता है, क्योंकि ऐसा कहा जाता है कि तमाम ऐसे ऋषि हुए हैं जो ब्राह्मण से इतर थे, लेकिन फिर भी उन्हें राज राजर्षि का पद प्राप्त हुआ है। ऐसा भी कहा जाता है अठारह पुराण को लिखने वाले वेदव्यास केवट की कन्या से उत्पन्न हुए थे, फिर भी उनको ब्राह्मणत्व का पद प्राप्त है। रामायण को लिखने वाले वाल्मीकि कोल जाति से थे, फिर भी ब्राह्मणत्व का पद प्राप्त है। इसलिए जाति कोई भी हो, जब तक उसके अंदर गुण ना हो तब तक वह उस जाति से मेल नहीं खा सकता है। इसलिए रावण लोगों से कर लेता था, खून के रूप में ऋषियों से कर लेता था, कोई अपने हिसाब से अपने देवता की पूजा नहीं करता था। कोई स्त्री, ऐसा कहा गया है रामचरितमानस में, रावण को स्त्रियां बहुत पसंद थी और वो सभी स्त्रियों का हरण करके अपनी रानी बनाना चाहता था। अपने अहंकार में आकर के दस दिक्पालों को अपने बस में करके प्रकृति को अपने हाथ में ले लिया था। अर्थात कोई भी चाहे जितना बड़ा हो, प्रकृति को अपने हाथ में लेगा तो प्रकृति अनर्थ कर देती है। इसलिए रावण ब्राह्मण कुल में भले उत्पन्न था, लेकिन रावण अत्या रावण आता ताई था। इसलिए राम ने अन्याय पे न्याय की विजय स्थापित की। रावण दहन का शुभ मुहूर्त दो बज के चार मिनट से लेके दो बज के पचास मिनट तक है। रावण दहन का मुहूर्त दोपहर दो बज के चार मिनट से प्रारंभ होके दो बज के पचास मिनट तक है। शाम का मुहूर्त सायं पाँच बजे से लेके सात बजे तक है। इस मुहूर्त में रावण दहन से समस्त प्रकार की व्याधियां समाप्त हो जाती हैं। रावण दहन का मतलब एक पुतले का दहन नहीं होता है। रावण दहन से हमें सीख लेनी है। रावण दहन एक प्रतीक है कि अज्ञानता जहां भी होती है, वो चाहे जितनी भी समर्थवान, जितनी भी ताकतवर शक्ति हो, लेकिन उसे राम जैसे, उसे भगवान श्री राम जैसे एक जंगली धनुष और बाण लेके उसका संहार कर देते हैं। मतलब चाहे जितना कमजोर व्यक्ति ही क्यों ना हो, लेकिन अन्याय के सामने कमजोर व्यक्ति की ही विजय होती है, यह हमें सीख लेनी है। तो रावण दहन के समय आप जो भी मन में विचार करते हैं, निश्चित रूप से वह आपका विचार पूर्ण होता है। ऐसा शास्त्रों में कहा गया है, रावण दहन से आपको सीख लेनी है। क्या सीख लेनी है? हमारी भारतीय परंपरा नशेड़ियों की परंपरा नहीं है। हमारी भारतीय परंपरा में युवा निश्चित रूप से देश के कर्णधार थे और आज भी हैं, आगे भी रहेंगे। तो देश के युवा वर्गों से मैं निवेदन करना चाहता हूं कि Dussehra में रावण दहन के सामने आप अपने समस्त नशा वाली चीजों का वहीं पे दहन कर दें, ताकि हमारे देश की नींव मजबूत हो सके। दसवीं तिथि का आरंभ सात अक्टूबर को बारह बज के सैंतीस मिनट से प्रारंभ होके समाप्ति काल आठ अक्टूबर को चौदह बज के पचास मिनट तक है। इसलिए Dussehra पूजन इन्हीं मुहूर्तों में कर लें, आप दहन चाहे जब करें। Dussehra पूजन की सामग्री, इसमें क्या-क्या लगता है, इसे भी आप अच्छी तरह से जान लें। Dussehra पूजन में एक रावण आताताई तथा एक प्रतिमा होनी चाहिए जो कि रावण की हो। उसे गाय के गोबर तथा चूना का तिलक लगा के मौली, चावल, फूल, नवरात्रि के वक्त नवरात्रि के वक्त उगे जौ, केले, मूली, ग्वार फली, गुड़, खीर, पूरी, आपके बही खाते जो बिल्कुल रिजेक्ट हो गए हैं, जिनका कोई कार्य नहीं है, उनको भी आप ले जाके पूजन के समय दहन कर सकते हैं। Dussehra पूजन की विधि, Dussehra के दिन सुबह जल्दी उठ करके स्नान कर लें। इसके बाद गेहूं या चूने से Dussehra की प्रतिमा बनाएं। यहाँ पे एक बात विशेष ध्यान देने वाली है, क्योंकि शास्त्र परंपरा में, हमारे शास्त्रों में कहीं भी बारूद का रावण बनाने की की प्रथा नहीं है। अतएव जो भी बारूद का रावण बनाते हैं वो प्रकृति के साथ तो खिलवाड़ कर ही कर रहे हैं, हमारे धर्म के साथ भी खिलवाड़ कर रहे हैं। अच्छा होगा चूना गोबर के साथ में जो प्रतिमा बनाएं वही प्रतिमा दशानन की सही प्रतिमा मानी जाती है। और हो सके तो गाय के गोबर के नव गोले बनाएं, गोबर से दो कटोरियां बनाएं, एक कटोरी में कुछ सिक्के रखें, दूसरी कटोरी में रोली, चावल, मौली, फल, जौ, इसके बाद पानी, रोली, चावल, फूल और जौ को एक साथ रावण के समकक्ष रख देना है, अर्थात पूजन कर देना है। Dussehra प्रतिमा को केले, मूली, ग्वार फली, गुड़, चावल अर्पित करें, धूप दीप आदि से पूजा करें। बाद में गोबर की कटोरी से सिक्के को निकाल के सुरक्षित जगह रख दें और वह गोबर तथा चूने का बना रावण जब जलने लगे, जलने के प्रसाद दहन के पश्चात आप जब दहन पूर्ण हो जाए तो कुछ प्रसाद का वितरण करें और घर में बड़े और रिश्तेदारों का आशीर्वाद लें। ये Dussehra का पूरा ऐसे करें Dussehra पूजा। आज का यह कार्यक्रम यहीं समाप्त होता है। मैं आपके लिए फिर लेके आऊँगा गुड लक राशिफल, लेकिन पॉलिटिक्स, स्पोर्ट, बिजनेस की तमाम खबरों को देखने के लिए आप हमारे साथ बने रहें। मित्रों, यह रावण दहन का कार्यक्रम कैसे लगा जरूर से जरूर आप हमारे ईमेल पे लिखें। साथ में आप हमारे इस प्रोग्राम के कमेंट बॉक्स में अपनी राय ज़रूर दें, इंतजार रहेगा। बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार आपका।
देश और दुनिया से जुड़ी हर छोटी और बड़ी अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब करें HS NEWS और किसी नोटिफिकेशन को पाने के लिए बेल आइकन को दबाना नहीं भूलें।